आपका टोटल होता है तीन लाख पच्पन अजार अवे और देड़ लाख कम पड़ रहे है अगर बुरा नमाने तो एक बात पूछू आपको ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि आप ये जेवर बिचने आये हो तेखें मेरी बेटी बीमार है और वो सिर्फ आपरेशन से ही ठीक हो सकती है और डॉक्टर ने इस आपरेशन के तकरिव बन तीन से पांच लाखा खर्चा बताया और मेरे पास इतनी सेविंग नहीं है एक मिट मेरे पास आपके लिए कुछ है एक मिट हाँ यहाँ आ गया अपने सूरत में ही कामरेज के पास एक UNM Children Hospital है सुना है कि वहाँ बच्चों के ओपरेशन सबसेडाइज रेट में होते हैं या मुप में भी होते हैं तुम एक बार अपने बच्चे को वहाँ ले जाकर दिखा थो लो यह तो बहुत बड़ा होस्पिटल है यहाँ पर खर्च भी शाय ज्यादा ही होगा देखो यहाँ तक आई गया है तो एक बार डॉक्टर से मेल भी लेते हैं रभिश भाई देखो आपकी बच्चे के रिपोर्ट देख लिए मैंने सारे इसका उपरेशन यहाँ हो जाएगा चिंता मत करो यूए नम चिल्टर्न हॉस्पिटल में जो परिवार ऐसी सजरीज एफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनके लिए सब्सिडाइज रेट पे उपरेशन किये जाते हैं तो खर्चे की आप चिंता मत करो अब आपने सारे चिंता है दूर कर दी तो आप डॉक्टर से जाके मिल लीजिए ठीक है क्या मंदर आ सकते हैं आई पीस, पीस आप जाओ जाओंगी ना? हाँ हाँ बिल्कुल ठीक हो जाएगी डॉक्टर साब मुझे इस ऑपरेशन की बारे में से बहुत दर लग रहा है बिल्कुल आप घब रहा है यह नहीं सर्चन, ऑपरेशन थेटर, यहां की मशीन, हॉस्पेटल का इंत्रस्टर्च्चर सब इस ऑपरेशन को अच्छे से करने के लिए पूरे सक्षम है लेको परसो हम लोग इसको प्लान कर रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल ऐसे फैमिली बिल्कुल चिंता नहीं करिया आप बहुत सेफ जगह पे और जस्रेलाक्स आपका बहुत बहुत सुप्या डप्रेशन एसे कई परिवारों की मदद कर रहा है हमारा UNM Children's Hospital जो एक ऐसी फैसिलिटी है जहां पे जिन पेशेंट्स को जो आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है और जिनको कोई मेजर आपरेशन से बिमारी का इलाज करना है उनके लिए UNM Hospital एक वर्दान साबित हुआ है नकेवल जरुरतमन परिवार बलकि यहां की वर्ल्ड क्लास ओपरेशन फैसिलिटी का लाप बहुती कम खर्च में इवन अफोर्डेबल क्लास भी ले रहा है मेरी आपसे यही गुजारिश है कि आप इस वीडियो के जरिए इस मैसेज के जरिए UNM Children Hospital की इस पहल को मैकसिमम लोगों तक पहुँचा है हमारी फोन सेवाएं आपके मार्क दर्शन के लिए 24 गंटे उपलब्ध है और क्या पता आपका यह effort किसी की जिन्दगी बदल दे और किसी के लिए सही में वर्दान साबित हो